ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आप सबको पता है कि एकादशी का बहुत ही प्यारा दिन आ गया है। धन प्राप्ति का ये उपाय है, बहुत ही सुंदर सा है। अगर आपके घर में माता लक्ष्मी का वास बिल्कुल नहीं है, आप सौ रुपये कमा रहे हैं, दो सौ रुपये खर्च हो जा रहे हैं, कमाई कम खर्चे बहुत ज़्यादा हैं। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आपको समझा रहा हूँ। सात पत्ते लेनी है, जल में डालना है, छोटा सा उपाय है, कैसे करना है बताऊँगा, लेकिन उससे पहले आप वीडियो को लाइक करें। आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ठीक है। देखो ये उपाय सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि हमेशा जब भी एकादशी आती है मैं आपको बताता हूं, ये मेरा सबसे फेवरेट वीडियो है, है ना। देखो क्या चीज़ का आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए सात पत्ते, और वो सात पत्ते कौन से चाहिए, बेल के आपको सात पत्ते चाहिए, बहुत ही प्यारे प्यारे, कहीं से कटे फिटे हुए ना हो, ठीक है। सात पत्ते ले लिए और उसके बाद एक छोटा सा कलश लेना, जल का पात लेना, बहुत ही छोटा सा लेना, और उसमें आपको क्या करना है, भरना है जल। कौन सा जल भरना है, आपके घर में कहीं से भी आप किसी भी तीर्थ स्थान से कोई भी जल लाए हैं, अगर आपके पास gangajal है तब तो बहुत अच्छी बात है, इस पूरे कलश को gangajal से भर देना। अगर आपके पास gangajal नहीं है तो आप किसी भी तीर्थ स्थान से, लाइक अगर आप शिप्रा से शिप्रा का जल लेके आए हैं तो शिप्रा का जल डाल दें, अगर आप नर्मदा का जल आपके पास है तो नर्मदा का जल डाल दें। इस जल को, इस कलश को पूरी अच्छे तरीके से भर देना और इसी जल में आपको जो सात बेलपत्र आपने लिए हैं अच्छे तरीके से डुबा देना, ठीक है। डूब गया। उसके बाद आप क्या करेंगे, इस कलश को हाथ में लेकर के महादेव के मंदिर में पहुंचेंगे। जैसे ही आप महादेव के मंदिर में पहुंचेंगे सबसे पहले दर्शन होंगे आपको नंदी बाबा के, क्योंकि उसके बाद जो आपके हाथ में कलश है ना, जो नंदी बाबा का ये उठा वाला पैर होता है, उस पर आपको सिर्फ और सिर्फ जो उसमें जल आपने डाला है उसी जल को, चाहे वो gangajal हो चाहे वो कोई सा भी जल हो, नंदी बाबा का उठे वाले पैर पर आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए समर्पित करना है। बहुत लोग के कमेंट आते हैं, भैया हमारे यहाँ जो नंदी बाबा हैं उनका बायां पैर उठा हुआ है, हमारे यहाँ जो नंदी बाबा है उनका दाहिना पैर उठा हुआ है। देखिए जो भी पैर नंदी बाबा का उठा हुआ हो आपको वह जल वहीं पर समर्पित करना है, बेलपत्र नंदी बाबा के पास नहीं समर्पित करना, ठीक है। अगर उनका कोई पैर नहीं उठा है तो आप उनके दाहिने पैर पर समर्पित कर देना। उसके बाद क्या करना, आप आपके हाथ में जो कलश है, जो लोटा है, उसमें मात्र सात बेलपत्र पड़ी हुई हैं, उस सात बेलपत्र को महादेव के शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए आपको समर्पित करते जाना है। ध्यान क्या रखना है कि जिस तरफ आप खड़े होकर के भगवान शंकर को, भोलेनाथ के शिवलिंग पर उस बेलपत्र को एक एक करके चढ़ाएंगे, जो डंडी का भाग होगा वो आपकी तरफ होना चाहिए। और बेलपत्र नंदी, बेलपत्र भगवान को कैसे चढ़ाते हैं, महादेव को उल्टा चढ़ाया जाता है, जैसा कि स्क्रीन पर आपको दिख रहा है। एक एक करके आपको चढ़ाना है सात की सातों बेलपत्र, और हर बार आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण जरूर करना है। कोशिश की है बहुत ही आसान भाषा में आपको बहुत ही अच्छा समझाने की। ये मेरी सबसे फेवरेट वीडियो है, एकादशी का धन प्राप्ति का सबसे आसान और सबसे अच्छा उपाय है। कोशिश की है अच्छा समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, कुछ पूछना हो नहीं समझ में आया तो नीचे कमेंट में आप पूछें। आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।